नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक महिला का पाम हथेली हमारे सामने है और सबसे पहले जब हम हथेली को देखते हैं एक साधारण से साधारण तरीके से, तो हथेली की जो रंगत है वो अपने आप में बड़ी खूबसूरत, बड़ी सुंदर दिखाई दे रही है। कैसी भी परिस्थिति हो, जीवन का पूरा लुत्फ लेने वाला व्यक्तित्व है, जीवन का पूरा आनंद लेने वाला व्यक्तित्व है। और ले भी क्यों ना भाई, छोटा सा तो जीवन होता है, उसी उसमें भी परिस्थितियों से अगर व्यक्ति लड़ना ना सीखे, जीवन का आनंद लेना ना सीखे, तो उसका जीवन धिक्कार होता है। और ये सौभाग्यशालिता की भी निशानी होती है कि व्यक्ति का व्यक्तित्व बड़ा खूबसूरत है, बड़ा सुंदर है, और ये अच्छी बात है, ये कुदरती होता है। कुछ व्यक्ति के मेहनत से होता है, लेकिन कुछ कुदरती होता है, और कुदरती भगवान ने आपको बहुत सुंदर चीज़ दे रखी है। दूसरी चीज़, हथेली में जब हम देख रहे हैं तो हमारी हथेली में दो आचार्य बैठते हैं, चाहे कुंडली हो चाहे हथेली हो। हथेली में देखना थोड़ा सा आ, सरल होता है। कैसे देखिएगा प्रैक्टिकल रूप से। यहाँ पे ये तर्जनी उंगली है आपकी, इंडेक्स की फिंगर, उसका जो ये जड़ वाला भाग है इसको जुपिटर का माउंट कहते हैं। और हमारी हथेली में बैठने वाले ये प्रथम आचार्य हैं, ये देवताओं के गुरु हैं और गुरुओं में श्रेष्ठ हैं और इनका अपना महत्व है। दूसरा अगर देखा जाए तो जो आपका ये थंब है, अंगूठा, इसका जो जड़ वाला ये भाग है, ये वाला भाग, इसको हम कहते हैं वीनस का माउंट, यानी शुक्राचार्य जी हैं, ये शुक्र का पर्वत है और ये दैत्य गुरु हैं। लेकिन जो भगवान शंकर हैं, त्रिपुरारी हैं, उनके ये शिष्य हैं। आपकी हथेली में अगर पहली नज़र में देखें तो यहाँ पे प्रथम गुरु बृहस्पति जी, द्वितीय गुरु जो दैत्य गुरु शुक्राचार्य हैं, दोनों सुंदर अवस्था में हैं, बलाबल अवस्था में है। और ऐसे में तो कहना ही क्या, हाथ देखते भी जो थोड़ी बहुत ज्योतिष जानता है वो भी बता लेगा कि ऐसे व्यक्ति का चेहरा देखकर ही कोई भी उसकी तरफ आकर्षित हो जाएगा, चाहे वो काला है, सांवला है, चाहे वो जो है भूरा है, चाहे वो गोरा है।
लेकिन चेहरा की आकृति या रंगत कुछ ऐसी होती है, आकर्षण की क्षमता कुछ ऐसी होती है कि उसका चेहरा देखकर कोई भी उसकी तरफ आकर्षित हो जाता है। और मुस्कान ऐसे लोगों की ज़बरदस्त होता है। ऐसा जो जातक या जातिका होती है, औरों को अपनी तरफ आकर्षित करने वाली होती हैं, ये निश्चित है। दूसरी बात, अगर गुरु और शुक्र इस तरह से बली बलाबल अवस्था में हो, माने दोनों पर्वत बलाबल अवस्था में हो और हथेली की रंगत इस तरह की गुलाबी आभा ली हुई हो, तो ऐसा व्यक्ति निर्मल हृदय का व्यक्ति होता है और कहीं ना कहीं प्रेमी भी होता है। जिसको भी प्रेम करता है अपने मन से प्रेम करता है। ये आपकी हथेली में दिखाई दे रही है, चाहे वो अपना बेटा है, चाहे अपनी बेटी है, चाहे अपनी माँ है, चाहे अपना भाई है, चाहे अपने दोस्त हैं, सबको जो है दिल से प्रेम करता है और प्रेमी बहुत अच्छा होता है। क्योंकि हथेली की रंगत क्या है, गुलाबी है और दोनों गुरु श्रेष्ठ यहाँ पे बलाबल स्थिति में है। अब थोड़ा सा आगे चलें, बड़ी सुंदर तरीके से हथेली को देखें। देखिए दो चीज़ें और देखिएगा। एक तो हथेली में यहाँ साफ सुथरी तीन रेखाएं बनती हुई दिखाई दे रही हैं आपके मणिबंध पे। ये निश्चित है कि पूर्व जन्म के बहुत सुंदर कर्म आपने किए हैं। जो आपका पूर्व जन्म था उसमें उच्च कर्म आपने किए हैं और उसका फल आपको इस जन्म में मिलेगा। अच्छी विद्या के रूप में जो नॉलेज होगी, जरूर नहीं बहुत बड़ी पढ़ाई लिखाई, लेकिन जिस चीज़ में भी नॉलेज अर्जन करेंगे, डीपली अर्जन करेंगे और कहीं ना कहीं धन भी उस हिसाब से आता रहेगा जीवन में कि किसी के आगे बहुत ज़्यादा गिड़गिड़ाना ना पड़े, किसी के आगे बहुत ज़्यादा हाथ ना फैलाना पड़े। ईश्वर इस प्रकार का धन आपको देगा कि ये ना करना पड़े। हाँ, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखो तो बारीक बारीक अनगिनत रेखाएं हैं और ये वर्तमान समय को इंगित करती है कि वर्तमान समय में कहीं ना कहीं जो है ये संघर्ष दे रही हैं, कहीं ना कहीं कोई ना कोई चिंता देती हुई ये दिखाई दे रही है। और ये जब तक आप योग द्वारा, ध्यान क्रिया द्वारा इन हथेली की इन चीज़ों को जो है मिटा न लें या कम न कर लें, तब तक थोड़ा चिंता बनी रहेगी और संघर्ष बना रहेगा। ये निश्चित है, चाहे कोई भी विषय हो आपके जीवन का, ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब आगे चलते हैं कि आपकी हथेली यहाँ पे क्या कह रही है।
देखिएगा, हथेली आगे बढ़ते हैं, पूरी तरह से देखते हैं। उससे पहले अपने जो तमाम दर्शक हैं और जो सब्सक्राइबर हैं मेरे, उनसे एक ज़रूरी सूचना उनको देना चाहता हूँ। देखिएगा, यदि आप हस्तरेखा शास्त्र में रुचि रखते हैं, इसको सीख रहे हैं या प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपकी सुविधा के लिए हमने एक नया चैनल क्रिएट किया है, भास्करा पामिस्ट्री दर्पण। उसमें प्रत्येक दिन एक लर्निंग वीडियो, जानकारी से भरी वीडियो, सिखाने वाली वीडियो, ज्योतिष को, हस्तरेखा को हमेशा हम एक वीडियो अपलोड करते हैं। और अगर आप इसमें रुचि रखते हैं, इसकी डीपली इसमें जाना चाहते हैं, बहुत सुंदर रहस्यमय विज्ञान है ये और एकदम एक्यूरेट विज्ञान है ये, जो आपकी बॉडी से आपके जीवन के बारे में बताता है, आपके शरीर के अंग से आपके जीवन के बारे में और उसमें घटने वाली घटनाओं के बारे में बताता है। अगर आप इसमें रुचि रखते हैं तो जाइए चैनल में विजिट कीजिए, उसको सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा। और जिस तरह से आपने इस चैनल में मुझे अपना सहयोग दिया है, साथ दिया है, स्नेह दिया है, उस चैनल में भी दीजिएगा। इसकी, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे रहा हूँ। देखिएगा यहाँ पे जो आपकी ये उंगली है, इसको कहते हैं इंडेक्स की फिंगर। ये पूरी तरह से झुक रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। ये धार्मिक भावनाओं को जन्म देती है जब इसका झुकाव मिडिल फिंगर की तरफ होता है। दया देती है, करुणा का भाव देती है और कहीं ना कहीं निश्चल प्रेम देती है। ईश्वर के प्रति अगाध प्रेम आपके अंदर है। बहुत अच्छी श्रद्धा यहाँ पे दिखाई देती हुई नजर आ रही है, लेकिन ये भी हल्के रूप से झुक रही है आपके इस फिंगर की तरफ। ये थोड़ा शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि करती है। ये थोड़ा सा भी झुक जाए तो बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम के करने के बाद ही सफलता की प्राप्ति व्यक्ति को होती है। ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। वहीं देखें तो आपकी ये सीधी खड़ी है, कहीं ना कहीं जो है यश प्राप्ति करने के गुण आपके अंदर दिखाई दे रहा है। एनालिटिक स्वभाव भी आपका है। यहाँ पे दोनों उंगलियां बराबर अवस्था में है, तो जहां धन पाने की ललक आपके अंदर है, वहीं सम्मान पाने की ललक भी आपके अंदर है। और इसके लिए ऐसा व्यक्ति प्रयत्नशील भी रहता है, आप प्रयत्नशील भी है।
अब यहाँ पे देखो, इसके बीच में गैप दिखाई दे रहा है। ये दो चीज़ें बताता है। एक तो व्यक्ति अपने पेरेंट्स, पेरेंट्स होते हैं, जो माँ बाप होते हैं, उनकी सेवा मन से करना चाहता है, लेकिन अपने अनुकूल कर नहीं पाता है। दूसरा, जब शनि की साढ़े साती या ढैया चलती है तो ऐसे लोगों को शनि ज़्यादा प्रॉब्लम देता है एक सामान्य व्यक्ति से। तो ये भी आपकी हथेली में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वहीं देखें तो जो आपकी सबसे छोटी उंगली ये पूरी तरह से झुक रही है और आपके जो है रिंग फिंगर की तरफ इसका झुकाव है। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहने वाली है और बहुत ज़्यादा है भी और रहेगी भी, ये भी आपकी हथेली बता रही है। चिपकी हुई भी है, कहीं ना कहीं आपके अंडर में काम करने वालों की संख्या भी अच्छी भली रह सकती है, इस और भी ये ध्यान दिला रही है। लेकिन यहाँ तक पूरी उंगली नहीं पहुँच पा रही है तो मनी मैनेजमेंट, कागजों के रख रखाव, अकाउंटेबिलिटी और कभी-कभी कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी कमी ये दे सकती है। लेकिन यहाँ पे चिपकी है तो इन कामों को आपके अंडर में काम करने वाले व्यक्ति जो है ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे देखें, अंगूठा का शेप कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये थोड़ा सा जो है जीवन काल में संघर्ष को बढ़ाता है और कई बार ये धन हानि को भी दिखाता है। ये कह रहा है ऐसे जो जातक हैं उनको व्यवसाय बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि जो पार्टनरशिप वाला चीज है वो ऐसे लोगों को फबता नहीं है और खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है। और खासकर जीवन में जो धन कमाने की स्थिति है, अगर अंगूठा सबल स्थिति में है, ऐसा है, ज़्यादा प्रभाव जीवन में दे रहा है, तो थोड़ी सी लेट बनती है। हाँ, बयालीसवें वर्ष की आयु से थोड़ा-थोड़ा ठीक होने लगता है और छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय ऐसे लोगों को कहलाता है अंगूठे के हिसाब से। और थोड़ी सी शरीर का ध्यान रखना चाहिए। अगर अंगूठा इस प्रकार से हो ना तो कहीं ना कहीं साठिका की प्रॉब्लम हो जाती है। पीठ का दर्द, कमर का दर्द, साठिका जिसको कहते हैं कमर, इसकी, इसकी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके लिए योगा इत्यादि जो है ज़रूरी करना चाहिए, ठीक है ना। और धन के लिए माँ लक्ष्मी या भगवान शंकर का जो है मानसिक पूजा अगर आप करें तो जीवन में जो संघर्ष है, जो धन की स्थिति है, जो परिवार की स्थिति है, उसको ये ठीक करता है।
यहाँ पे अगर देखा, एक चीज़ बहुत सुंदर दिखाई दे रही है, उस चीज़ के और पहले जाते हैं फिर और चीज़ पे जाते हैं। एक तो देखिएगा आप, आपकी जो ये मस्तिष्क रेखा है ना, गौर से देखिए तो यहाँ से एक पतली सी रेखा जा रही है बुद्ध की तरफ, बहुत पतली है, बहुत धूमिल है, लेकिन मस्तिष्क की रेखा से जा रही है बुद्ध पर, ठीक है ना। और आप लोग जानते हैं जो बुद्ध पर्वत वाले होते हैं, है ना, तो वैज्ञानिक होते हैं, गणितज्ञ होते हैं, खोजी होते हैं, और ज़्यादातर मामले में उच्च कोटि के सफल व्यापारी होते हैं। जो ये होते हैं, ये उच्च कोटि के सफल व्यापारी होते हैं। और ये ये रेखा जो है धीरे धीरे ढाई से तीन, साढ़े तीन वर्षों के बाद, ढाई से तीन नहीं, साढ़े तीन वर्षों के बाद अपनी भव्य अवस्था में आ जाएगी। और जो ये भव्य अवस्था में आ जाएगी, निश्चित तौर पे अगर आप व्यापार की ओर जाएंगे तो उच्च कोटि का व्यापार आप करेंगे, बहुत बड़ी सफलता आपको हासिल होगी साढ़े तीन वर्षों के बाद। अभी अगर कर रहे होंगे तो ठीक है, लेकिन जो उसमें बहुत बड़ा उछाल आने वाला है, अगर कर भी रहे हैं, जो उसमें बहुत बड़ा उछाल आने वाला है, वो जो है आपका आएगा वही साढ़े तीन वर्षों के बाद। बहुत सुंदर। दूसरा, आपके अंदर व्यापार के गुण बड़ी मात्रा में हैं, धीरे धीरे और भी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। जरूरी नहीं आप व्यापारी हो, लेकिन ये सत्य है, ये रेखा है, तो ऐसे जातक के अंदर व्यापारिक गुण ज़्यादा होते हैं। ये व्यक्ति जिस भी पद पर होगा, जिस भी क्षेत्र में होंगे, हर जगह आप तालमेल, सामंजस्य बिठा लेना, हर किसी को अपनी तरफ खींच लेना, ये ज़्यादा होता है जिसकी भी हथेली में इस तरह की रेखा होती है। अब दूसरा क्या है कि एक छोटी रेखा अगर आप देखो हथेली में, बहुत सुंदर तरीके से और जा रही है। अब ये मस्तिष्क से जा रही थी, अब एक जो है ये जीवन की रेखा है आपकी, और यहाँ से आप देखो तो एक रेखा यहाँ से जाती हुई दिखाई दे रही है जीवन की रेखा से, ये भी बुद्ध पे जा रही है, ठीक है ना। अब जब भी जीवन की रेखा से कोई रेखा बुद्ध की ओर जाए तो सबसे पहले ये भी उसी टाइम साढ़े तीन वर्षों में ही ये सफल होती हुई, भव्य होती हुई दिखाई दे रही है। तो कहीं ना कहीं अगर अभी आप व्यापार कर रहे होंगे, शायद न चल रहा हो उस हिसाब से जो आप चाहते हैं, वो रिजल्ट नहीं दे रहा होगा, लेकिन जैसे जीवन रेखा मस्तिष्क रेखा से रेखाएं जा रही हैं, ये कह रही है कि आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, या आप सोच रहे होंगे कहीं ना कहीं आप नौकरी कर रहे हैं उसमें ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन आप सोच रहे हैं बिजनेस की, तो अभी थोड़ा रुक जाइए या शुरू कर लीजिएगा।
अभी बहुत ज़्यादा फायदा नहीं है, लेकिन अगर आप शुरू कर दें तो साढ़े तीन वर्षों के बाद बहुत बड़ा विस्तार आपको मिलेगा। जीवन की रेखा भी बुध की ओर जारी, सबसे पहले इसका मतलब होता है कि कहीं ना कहीं व्यक्ति के अंदर व्यापार के गुणों में वृद्धि करना। और मैंने पहले बताया नहीं, जरूरी नहीं व्यापार करता हो व्यक्ति, जो चीज़ें मैं बताया वो होती है। लेकिन अगर जीवन की रेखा से चली जाए तो क्या है, ऐसा व्यक्ति बहुत ही बुद्धिजीवी व्यक्ति होते हैं। ऐसे लोग मैथमेटिक्सन जो मैथमेटिशियन जो होता है, साइंटिस्ट होता है, ओरेटर होता है, खिलाड़ी होते हैं और पत्रकारिता जैसे क्षेत्र में ऐसे लोग जाते हैं। और पर्वत भी इतना खूबसूरत हो, इस तरह उभरा हुआ हो, तो व्यक्ति के व्यवसाय में सफल होने की संभावना ज़्यादा रहती है। इस पर्वत की इस प्रकार की स्थिति हो तो बैंकिंग का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, लेखन का क्षेत्र है, पत्रकारिता का क्षेत्र है, वकालत का क्षेत्र है, विज्ञान और दवाइयों का कारोबार है। ऐसे लोग अगर करियर बनाने की सोचे तो ज़्यादा सफलता इसमें मिलती है। ये आपकी रेखाएँ यहाँ पे बताती हुई नजर आ रही हैं वर्तमान समय में कि साढ़े तीन वर्षों के बाद का जो समय रहेगा इन क्षेत्रों में अच्छा रहने वाला है, ये बता रहा है। अब यहाँ पे थोड़ा सा देखिएगा, ये वाला जो पार्ट है आपका, ये आपके वर्तमान समय को इंगित कर रहा है। कहीं ना कहीं बहुत सारी रेखाएँ आ गई हैं। अब जब इस पार्ट में बहुत ज़्यादा रेखाएँ आती हैं ना, तो चाहे आंशिक रूप से हो चाहे प्रबल रूप से हो, ये तनाव की स्थिति को जन्म देती हैं, संघर्ष की स्थिति को जन्म देती हैं और कहीं ना कहीं संघर्ष को धीरे धीरे बढ़ाती हैं, तनाव को भी बढ़ा लेती हैं, बेवजह की चिंताएँ देती हैं। और जो आपकी डेवलपमेंट है, जो आपकी प्रोग्रेस है, उसको जो है रोकने का ये कार्य करती रहती हैं। किसी भी चीज़ में बहुत बड़ी सफलता ना मिलना, रास्ता न मिलना, कई बार असफल होना, आर्थिक स्थिति धीरे धीरे कमजोरी की ओर जाना और मन में दुविधा रहना, तनाव रहना, संघर्ष बढ़ना, इस चीज़ को ये जन्म देती है। और घर के बाहर जैसे भी रहे, लेकिन जब घर के अंदर एंट्री व्यक्ति करता है तो निश्चित तौर पे ये तनाव की स्थिति को बढ़ा लेती है, बेवजह की। घर में रिश्तों पर भी प्रभाव डालती है। सबसे बड़ी चीज़ ये है, पारिवारिक रिश्ते हो, दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, शारीरिक रिश्ता हो, कोई भी रिश्ता हो, सामाजिक हो, उसमें ये असर डालती है और व्यक्ति के व्यक्तित्व को भी धीरे धीरे कम करने का कार्य करती है। इसका असर ढाई साल तक ज़्यादा रहता है। अगर आपने वैज्ञानिक तरीके से अपना जीवनचर्या बदल के इसका उपाय कर लिया, ठीक है, नहीं किया तो ये बढ़ जाता है, फिर धीरे धीरे अपनी गिरफ्त में लेने बैठ जाता है।
इसका और नींद में भी आप देखना, अगर ये बहुत ज़्यादा बढ़ती हो तो नींद आने में दिक्कत होने बैठ जाती है। कई बार ये समस्या हो जाती है कुछ लोगों को कि नींद की गोलियाँ खाने पर भी नींद नहीं आती है, ये इस चीज़ को जन्म देती। लेकिन इसका बहुत शानदार उपाय है और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप उपाय कर रहे हैं। सबसे मैं पहले वही उपाय आपको दूंगा, करने की कोशिश करें। फिर ऑडियो के माध्यम से ध्यान क्रिया, योग क्रिया आपको दूंगा, वो भी करने की आप कोशिश करेंगे, जीवन पूरी तरह से निखर कर आएगा। चाहे कैसी भी परेशानी है, कितनी भी परेशानी है, पूरा जीवन आपका निखर कर आएगा। जीवन में बेहतरीन परिणाम मिलेंगे, चाहे आर्थिक हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे कोई भी आपका फील्ड हो, उस फील्ड में आप जो है दूसरों से अलग और बहुत सुंदर जो है अपना देंगे। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बहुत सारी रेखाएं हैं, अगर सबको अगर मैं करने बैठ जाऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए कुछ रेखाएं ऐसी हैं जो कोई फलत्व नहीं देती हैं, वो भी उगाती हैं। यहाँ पे एक रेखा इधर जा रही है, एक रेखा इधर जा रही है, बुध की तरफ दोनों रेखाएं देख रही हैं और ये रेखाएं बता रही हैं कि आने वाले समय में व्यापार के क्षेत्र में बड़ी वृद्धि होगी, इस और संकेत ये दे रही हैं दोनों रेखाएं। यहाँ पे इस तरह से जो है चीज बन रही है और इस तरह से भी चीज बन रही है, तो कहीं ना कहीं जो है कैसी भी परिस्थिति रहेगी तो धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व तो रहेगा। लेकिन थोड़ा अगर देखा जाए चंद्रमा को, इस हिस्से को, ये थोड़ा गड़बड़ है और ये अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो मन को ये गड़बड़ रखेगा, मानसिक परेशानी से ग्रसित रखेगा, भावुकता बहुत ज़्यादा दे देगा और ये ज़्यादा खराब होता है तो बात बात पर आंख से आंसू बह जाएंगे, ऐसी भावुकता देगा। इमोशनली ये बहुत परेशान करता है ये चीज़। मन अच्छा नहीं रहता है, मन भटकता है, किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता और जब मन नहीं लगता है ना तो काम खराब होने बैठ जाते हैं और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। इसलिए अगर मन सही नहीं होता है तो पेट भी कहीं ना कहीं दिक्कत देता है। और माँ होती हैं तो धीरे धीरे माँ का सुख मिलना कम हो जाता है और चंद्रमा बहुत ज़्यादा खराब होने बैठ जाए तो नींद आने में बहुत ज़्यादा मुश्किलें, बहुत ज़्यादा दिक्कतें होने बैठ जाती हैं और शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी गड़बड़ा जाता है। उस स्थिति में नहीं पहुंचा है, उससे पहले हम आपको उपाय दे देंगे। आपको ब्रह्म मुहूर्त की क्रिया बहुत सुंदर है जो हर चीज़ के लिए, आपको ध्यान क्रिया, आपको योग क्रिया और साथ में जो है इसका विशेष उपाय लिख के आपको भेज दूंगा, करने की कोशिश करें।
यहाँ पे हृदय रेखा देखें तो हृदय रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। आचार्य बृहस्पति पे मिल रही है। आचार्य बृहस्पति पे भी इस तरह से जो है कई रेखाएँ दिखाई दे रही हैं जो अध्यात्म की ओर रुचि बढ़ा रही हैं और ये मिल रही है तो ये बहुत अच्छा है। सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व है, अपने क्षेत्र में अच्छा खासा नॉलेज अर्जन करने वाला व्यक्तित्व है, बुद्धिमत्ता से काम करने वाला व्यक्तित्व है, तेजस्वी हैं, हृदय से प्रेम करेंगे और प्रेम के मामले में सर्वश्रेष्ठ व्यक्तित्व आपका रहेगा। चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे चाहे और भी काम करें, साढ़े तीन वर्षों का बाद का जो समय है वो जीवन के लिए श्रेष्ठ अवस्था दिखाई दे रहा है। लेकिन आपको जो है जीवन काल के अट्ठावनवें से लेके और पैंसठवें वर्ष के बीच में खान पान का मामले में थोड़ा सा सावधानी रखना है, रिश्तों के मामले में थोड़ा सी सावधानी रखनी है। कहीं ना कहीं हृदय विकार भी उत्पन्न हो सकता है और रिश्तों में प्रभाव पड़ सकता है, इस ओर ध्यान देना पड़ेगा। वो केवल और केवल दिनचर्या के ऊपर निर्भर हो रहेगा। दूसरी बात यहाँ पे देखें तो एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। जीवन में थोड़ी उदासी तो रहती है, लेकिन अपने बिजनेस में, अपने क्षेत्र में उच्च खोजकर्ता की भूमिका भी आप निभाएँगे, ये भी बता रही है, और सफलता की भी प्राप्ति करेंगे। वैसे देखा जाए तो सूर्य पे बहुत सुंदर जो है त्रिकोण बना रहा है, लेकिन एक रेखा इस तरह से इसको काट रही है तो इस त्रिकोण के महत्व को पूरी तरह से ये खत्म कर रही है। दूसरी बात है, यहाँ पे इस तरह के साइन बन रहा है और पूरा जो है सूर्य पर्वत पे इस तरह की चीज़ें बन रही है। एक तो एक दो वर्षों तक कर्जा न लें। अगर आप कर्जा लेते हैं तो उसके दलदल में फंस सकते हैं, फिर, फिर उससे बाहर आना मुश्किल हो सकता है। दूसरी बात है, अभी सूर्य इस कदर बैठा है कि आपकी जो मेहनत है, आपका जो परिश्रम है, न तो उसका पूरा श्रेय मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, न पूरा क्रेडिट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। जो योग्यता, जो क्वालिटी आपके अंदर है, उस तरह से चीज़ें पूर्ण रूप से निखरती हुई नहीं दिखाई दे रही हैं। जो चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यापार कर रहे हो, जो चीज़ पूरी निखर के आनी चाहिए थी, विस्तार जिस तरह से, ग्रोथ जिस तरह से मिलना चाहिए था, उसमें कहीं ना कहीं हल्के रूप से रोक लगी हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। कुल मिला के बात करें, जो रास्ता पूर्ण रूप से एक स्मूथ तरीके से चलना चाहिए था, वो थोड़ा दुविधा, अड़चनों से भरा यहाँ पे कुछ समय के लिए दिखाई दे रहा है।
वहीं अगर हम देखते हैं तो आपका जो है शनि पर्वत ज़्यादा बैठा हुआ दिखाई दे रहा है सामान्य से, तो कहीं ना कहीं शनि नौकरी का मालिक है। अगर देखें तो नौकरी चाकरी में बहुत बड़ी ग्रोथ अभी कुछ समय के लिए नहीं दिखाई दे रही है। हाँ, बेवजह है कि थोड़ा चिंता या थोड़ा सा इस्तेमाल हो सकते हैं इस और थोड़ा सा आपको सावधानी रखनी चाहिए। आपका ये इस तरफ झुका हुआ है, थोड़ा पारिवारिक परेशानियां कहीं ना कहीं आ सकती हैं, इस और जो है थोड़ा ध्यान रखिएगा। वैसे बहुत अच्छा है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। भाग्य रेखा से एक रेखा निकल रही है, भविष्य में जो है ये अगर यहाँ पे पहुँचती है तो वो चीज़ आपको देगी जो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। ये गुरु है, बहुत बड़ी महिमा है इनकी। मस्तिष्क रेखा आपकी इस तरह से दिख रही है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, क्रिएटिविटी बहुत सुंदर है आपकी, कल्पनाएं मगर बहुत ज़्यादा यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और चंद्रमा इस तरह से तो थोड़ा चिंता का भाव भी ऐसे में रहता है। जीवन रेखा इस तरह से जा रही है, बहुत सुंदर है और यहाँ पे इस रेखा से मिल रही है, तो कहीं ना कहीं आगे का जो जीवन रहे, रहेगा वो बिजनेस की तरफ ज़्यादा ध्यान दिलाएगा और उसमें सफलता भी दिलाएगा। ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। धन और करियर की रेखा भी बहुत सुंदर तरीके से आगे बढ़ रही है, लेकिन भावनाओं के वशीभूत होकर या धन और करियर के मामले में त्वरित निर्णय न लें, बड़ा सोच समझ कर ले, नहीं तो स्वयं के विकास को अवरुद्ध कर सकते हैं। इस और भी ये दिखाई दे रहा है। थोड़ा मंगल का क्षेत्र देखें तो मंगल का क्षेत्र में मुझे लगता है कि इस तरह से रेखा जा रही है और इस तरह ये थोड़ा गुणा का चिन्ह बन रहा है। भूमि संबंधी कामों में जो है जल्दबाजी न दिखाएं, उल, किसी से ज़्यादा उलझे नहीं, कहीं ना कहीं कोर्ट कचहरी का मामला भी बन सकता है। वैसे जिस तरह से ये रेखा है और ये रेखा है, इसके बीच में बहुत सारी जो है मल्टी प्रॉपर्टी का यदि आप काम कर सकते हैं, रियल इस्टेट का काम कर सकते हैं, या आपके पास जो है स्वयं की कमाई हुई मल्टी प्रॉपर्टी का फल आपको मिल सकता है, इस और ये दिखाई दे रहा है। ये ये रेखा है, ये बहुत सुंदर रेखा है। आने वाले समय में दूसरों का सहयोग आपको बहुत सुंदर रूप से मिलेगा, ये निश्चित है। और ईश्वर की जो कृपा है, जीवन काल के 45वें वर्ष से उस कृपा का बहुत बड़ा फल आपको मिलना शुरू हो जाएगा। ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। 45 या जिस तरह से हो अभी रेखा तो साढ़े तीन वर्षों के बाद जो चीज़ें बन रही हैं वो अच्छी खासी दिखाई दे रही हैं, चाहे एज जो भी हो इसमें। लेकिन वैसे ये पैंतालीसवें वर्ष से ज़्यादा फलदायी होता है, लेकिन मंगल यहाँ पे बैठा हुआ है तो इसको ऊर्जा नहीं प्रदान कर पा रहा है, ठीक है ना। तो साढ़े तीन वर्षों के बाद से जीवन में जो ईश्वर की कृपा है वो फलित रूप में आने वाली है। आप में अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, उसको ये इंगित कर रही है।
सोचने समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से होगी, उसको भी इंगित कर रही है। और जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे, इस चीज़ को भी इंगित कर रही है। आने वाले समय में व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा रहने वाला है, अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है, इस चीज़ को भी जो है ये इंगित कर रही है। लेकिन शुक्र से निकल रही है तो थोड़ा लापरवाही के गुण भी आपके अंदर दे रही है। यहाँ पे ये चीज़ बैठा हुआ है पूरी तरह से निम्न मंगल, तो कहीं ना कहीं नेत्र रोग दे सकता है, आंखों में चश्मा चढ़ सकता है या ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है। शरीर में जो शारीरिक ताकत है उसमें कमी आ सकती है, शरीर की जोड़ थोड़ा कम हो काम कर सकते हैं तो, या पेट संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। तो शरीर का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। शुक्र आपका बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा है और अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ आकर्षित होना, ये चीज़ बहुत ज़्यादा रहने वाली यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जहाँ सांसारिक सुख मिलेगा वहाँ पारिवारिक सुख भी आने वाले समय में बहुत अच्छा मिलेगा। बुध भी आपका बहुत अच्छा है, मैंने रेखाओं के द्वारा भी बता दिया है। और देखा जाए तो ऊपरी मंगल थोड़ा सा ज़्यादा उठा हुआ है और निचला जो है दबा हुआ है। एनर्जेटिक स्वभाव तो रहेगा, पराक्रम भी अच्छा रहेगा, लेकिन थोड़ा चिड़चिड़ापन, थोड़ा कन्फ्यूजन की स्थिति, थोड़ा हल्का गुस्सैल स्वभाव और कहीं ना कहीं डिसीजन लेने की क्षमता में असर भी ये देता हुआ दिखाई दे रहा है। चंद्रमा के बारे में भी मैंने बता दिया। कुल मिला के बात करें, आने वाला समय का जो साढ़े तीन वर्षों का समय है, जो साढ़े तीन वर्षों के बाद का समय है, अपने आप में स्वर्णिम समय आपके लिए आने वाला है। अभी जो चीज़ें घटित हो रही हैं, जो चल रही हैं, उसको चलाते रहें और थोड़ा सा जीवनचर्या आप बदल दें। ब्रह्म मुहूर्त की क्रिया जो मैं आपको दे रहा हूँ, ध्यान और योग क्रिया जो मैं आपको दे रहा हूँ, और जो ये नज़र दोष आपकी हथेली में है, जो ये नेगेटिव ऊर्जा आपकी हथेली में वर्तमान समय में है, उसके लिए मैं जो है एक शानदार जो है प्राकृतिक, वैज्ञानिक और ज्योतिषीय तीनों जो उपाय हैं उनको दे रहा हूँ। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ये दैनिक जीवन में अपनाइएगा, निश्चित तौर पे बेहतरीन परिणाम दिखाई दे रहे हैं। सब उपाय दे रहा हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।